आज हम बात करने वाले हैं voter ID card printing service के बारे में। अपने CSC सेंटर पर voter ID card printing service लेकर आप एक नया voter id card बना सकते हैं, voter id card में करेक्शन कर सकते हैं, डुप्लीकेट voter id card निकलवा सकते हैं और साथ ही आप अपने CSC सेंटर पर voter id card print करके कस्टमर को भी दे सकते हैं। CSC सेंटर पर ये सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाली सर्विस है और इसमें आप अच्छी कमाई भी कर सकते हैं। CSC पोर्टल लेने के बाद आपको voter ID card printing service लेने के लिए अप्लाई करना होता है, जिसका पूरा प्रोसेस इस video me aap dekhenge। तो चलिए शुरू करते हैं। Voter ID card printing service लेने के लिए आपको यहाँ सर्विसेज पर क्लिक करना होगा अपने digital seva portal में और यहाँ पर आप सर्च करेंगे एपिक। इसमें आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा epic printing, आप यहाँ क्लिक करेंगे, एक न्यू टैब ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना होगा, कोई भी मोबाइल नंबर आप डालकर सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। ओटीपी डालेंगे तो आपके सामने रजिस्ट्रेशन फॉर्म आ जाएगा। इसमें आपकी CSC आईडी, आपका स्टेट आ जाएगा। यहाँ से आप चूज कर लेंगे अपनी डिस्ट्रिक्ट। इसके बाद आप असेंबली चूज कर लेंगे यानी कॉन्स्टिट्यूएंसी। इसके बाद यहाँ पर आपको अपने CSC सेंटर का पूरा एड्रेस डाल देना है। नीचे यहाँ पर आप पिन कोड डाल देंगे। यहाँ पर आप अपनी वीएलई Email आईडी डालेंगे। क्या आपके पास एपिक कार्ड प्रिंटर है? अगर आपके पास है तो आप यस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप प्रिंटर का नाम डालेंगे, मॉडल नंबर डालेंगे, प्रिंटर का सीरियल नंबर डालेंगे। प्रिंटर की आप एक फ़ोटो क्लिक करेंगे, वो यहाँ पर आप अपलोड कर देंगे। इसके बाद प्रिंटर का सीरियल नंबर आप एक फ़ोटो क्लिक करके यहाँ पर अपलोड कर देंगे। लेकिन अगर आपके पास प्रिंटर नहीं है तो आप नो कर दीजिए, आप प्रिंटर बाद में भी मंगा सकते हैं। इसके बाद आपको पुलिस वेरिफिकेशन अपलोड करना होगा, ये मैंडेटरी है। तो आपके पास जहां पर भी पुलिस वेरिफिकेशन रखा हुआ है आप चूज फाइल पर क्लिक करके उसको सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने से पहले आपको ध्यान देना है कि उसका साइज मैक्सिमम 400 KB और मिनिमम 200 KB होना चाहिए। यहाँ पर देखिए पुलिस वेरिफिकेशन सक्सेसफुली अपलोड हो चुका है। इसके बाद आपको डिक्लेरेशन देना होगा कि जितनी भी डिटेल्स आपने फिल की है बिल्कुल सही है, जिसके लिए आप यहाँ पर टिक करेंगे। इसके बाद रजिस्टर पर क्लिक करेंगे तो आपकी एप्लीकेशन सक्सेसफुली रजिस्टर हो जाएगी। इसके बाद आपको वेट करना होगा मैक्सिमम एक महीने का, उसमें आपको अप्रूवल मिल जाएगा। एक बार अप्रूवल मिलने के बाद voter id card print करने के लिए आपको क्या करना होगा ये मैं आपको नेक्स्ट video में दिखाऊंगा।